Hello students, welcome to Magnet Brains. This is Tazmeen Pathan, your science educator for class 9th and for class 10th. तो जैसे कि मैंने आपको अभी अभी बताया कि मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ क्लास 9th और class 10th की साइंस, वो भी फुल कंप्लीट डिटेल्ड कोर्स के साथ, जिसके अंदर हम लोग आपको प्रोवाइड कराएंगे D P Ps। D P Ps क्या होती है मैम? डेली प्रैक्टिस पेपर्स। और स्टूडेंट्स अगर आप लोग cbse बोर्ड से हैं तो हम लोग आपको प्रोवाइड कराते हैं केजी से लेके क्लास 12 तक की फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस। और अगर आप लोग स्टेट बोर्ड से हैं जैसे कि MP board, UP board, Bihar board, Delhi board and Rajasthan board, तो हम लोग आपको प्रोवाइड कराते हैं 6 से लेके क्लास 12 तक की फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस। और स्टूडेंट्स अगर आपको ई बुक्स एंड E-Notes चाहिए तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप जाकर उसको वहां से अवेल कर सकते हैं। तो भाई विदाउट एनी फर्दर डिले शुरू करते हैं आज का धमाकेदार सेशन, जिसके अंदर हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं double circulation. क्या डिस्कस करने जा रहे हैं स्टूडेंट्स? double circulation डिस्कस करने जा रहे हैं। आज मैं इस टॉपिक को इस तरीके से चमकाऊंगी ना कि कभी नहीं भूलोगे double circulation, I make sure. चलो भाई लगाओ हेडिंग जल्दी से, double circulation. चलिए आइए, तो सबसे पहले आपने लगा ली होगी हेडिंग क्या? double circulation. डन। आपने क्या लगाई होगी हेडिंग? double circulation. आपने हेडिंग इसके अंदर लगा ली होगी। अब देखिए स्टूडेंट्स, double circulation, देखो circulation तो आपको समझ में आता है मैम, circulation होता है किसी चीज का एक जगह से दूसरी जगह जाना, ये होता है आपका क्या? circulation. अब double circulation का मतलब क्या होता है मैम, आइए मैं बताती हूँ। देखिए जैसे कि जब आपका ब्लड, आपको ये चीज अच्छे से मालूम है कि आपको आपके ब्लड की जो सप्लाई होती है पूरी बॉडी में वो हार्ट के थ्रू करी जाती है। मतलब heart is the main pumping organ. ऐसा है कि मतलब मैं ये चीज़ बोल सकती हूँ कि हार्ट जो है मैम हमारा मेन पंपिंग ऑर्गन होता है, जो ब्लड को पूरी बॉडी को सप्लाई करता है और फिर वो ब्लड वापस से हार्ट के अंदर आ जाता है। तो देखिए पहले बॉडी, देखिए क्या होता है, पहले ब्लड मान लो बॉडी ने यूज करा, अब वो यूज्ड ब्लड कहाँ आया? हार्ट में आया। अब हार्ट ने उस ब्लड को कहाँ भेजा? लंग्स पे भेजा। हार्ट ने उस ब्लड को लंग्स को भेज दिया। अब लंग्स ने उस ब्लड को बॉडी को नहीं दिया, उसने क्या करा, उसने उस ब्लड को वापस से हार्ट में डाला। समझ रहे हो मेरा ये वाला पॉइंट? फिर वो जो ब्लड था वो हार्ट से पुश करा गया towards the body. It means कि मैम इस तरीके से हमने एक चीज नोटिस करी कि ब्लड की एंट्री हार्ट में दो बार हुई, हुई या नहीं हुई, जल्दी से बताओ। तो इस एंट्री ऑफ ब्लड को हार्ट में जो ये दो बार एंट्री हो रही है ना ब्लड की, बस यही है double circulation. Twice the entry of blood in a heart is called double circulation. और क्या है double circulation? बेसिक तो मैम ने आपको बता दिया है, और होता कैसे है वो सब कुछ भी मैम अभी आप लोगों को बता देंगे। चलिए भाई, तो क्या, क्या है आपका double circulation? Twice the Entry of blood into the heart. क्या हार्ट में ब्लड की दो बार एंट्री होना ही क्या कहलाता है स्टूडेंट? आपका double circulation कहलाता है। कोई डाउट, कोई भी डाउट अगर आपके माइंड में है जल्दी से आप उसको कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा, मैं उसका आंसर कर दूँगी नेक्स्ट वीडियो के अंदर। चलिए अब मैम double circulation, चलिए हमें इतना तो समझ में आ गया कि double circulation क्या होता है, पहले हम वहां पर थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। आइए भाई, हम्म, The heart is a kind of pump which pump blood around our body continuously without stopping. हमारा हार्ट कंटिन्यूअसली ब्लड सप्लाई कर रहा है पूरी बॉडी को, ये चीज आपको समझ में आती है। Actually heart is not a single pump. देखिए जो हार्ट है ना वो सिंगल पंप नहीं है, heart is really a double pump. Double pump का मतलब क्या होता है, वो एक ही बार पुश नहीं करता, वो क्या करता है, देखो आया जैसे एंट्री ली तो पहले वो पुश करेगा लंग्स को, फिर वापस से लंग्स में से आएगा उसके पास तो वो दोबारा से पुश करेगा, तो मतलब बेसिकली वो डबल टाइम पुश कर रहा है ब्लड को। तो the left side of heart. अब आइए यहाँ पे, हम्म, अब मैं आपको पूरा समझाती हूँ double circulation. तो let's make the diagram of heart, human heart. चलिए, तो आपको पता है students, as you all know कि अब मैं हार्ट बनाने जा रही हूँ। ये क्या है स्टूडेंट, ये क्या है, ये है हमारे मैम एट्रिया। क्या है ये स्टूडेंट्स, एट्रिया है। ये है हमारे क्या, एट्रिया, ये एट्रिया है। अब आप देखेंगे स्टूडेंट, देयर इज, यहाँ पे एक नीचे इसके स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है जिसको हम बोलते हैं वेंट्रिकल। अब आपको एक चीज पता होगी स्टूडेंट, अच्छे से मैंने आपको लास्ट सेशन में भी ये बात बताई थी, समझाई थी अच्छे से, कि जो वेंट्रिकल होते हैं ना उनकी वॉल्स थोड़ी थिक होती है। उसका रीजन भी मैंने आपको लास्ट सेशन में ही समझाया था, क्योंकि मैम पूरी बॉडी को जो ब्लड सप्लाई देनी होती है ना वो वेंट्रिकल के कॉन्ट्रेक्शन की वजह से ही होती है। ऐसे कॉन्ट्रेक्शन होती है जब भी जाके पूरी बॉडी को ब्लड सप्लाई मिलती है, और ये हाई प्रेशर से करनी पड़ती है, मतलब बहुत तेजी से करनी पड़ती है, बहुत जोर से करनी पड़ती है, जिसकी वजह से अगर इसकी मसल मोटी नहीं होगी तो चांसेस होंगे कि वेंट्रिकल फट जाएगा। तो हम ये देखते हैं स्टूडेंट, यहाँ पर ये आपका हम्म, डन, ठीक है। अब आप यहाँ पे एक चीज देख पा रहे होंगे students, as you can see here कि ये है आपका क्या, this is your ma'am right ventricle, this is right ventricle and this is right atria. अब मैंने, अब आप सोचेंगे मैम आपका राइट हैंड तो उधर है तो आप इसको राइट को लिखने। देखिए ये चीज मैंने आपको लास्ट क्लास में भी समझाई थी, वापस से एक बार बता रही हूँ कि जब भी आप किसी ह्यूमन बॉडी को पढ़ रहे हैं तो आप इमेजिन करिए आप सामने से पढ़ रहे हैं, बिल्कुल मत भूलिएगा, आप उसको सामने से पढ़ रहे हैं, ये चीज आप याद रखिएगा। इसलिए आप जब किसी बॉडी को ऐसे पढ़ेंगे तो मैं किसी बॉडी को ऐसे पढ़ रही हूँ, मैं किसी बॉडी को ऐसे पढ़ रही हूँ ना, समझ रहे हो ना मेरा पॉइंट, ऐसे पीछे पीछे। तो मान लो मैं सामने खड़ी हूँ और मैं किसी बॉडी को पढ़ रही हूँ, तो ये उसकी लेफ्ट साइड है ना और ये उसकी राइट साइड है, तो देख लो ये उसकी लेफ्ट साइड, ये उसकी राइट साइड, समझ में आ गया वाला पॉइंट। फिर ये हो जाएगा आपका स्टूडेंट क्या, लेफ्ट एट्रिया, और ये हो जाएगा लेफ्ट वेंट्रिकल, हम्म, लेफ्ट वेंट्रिकल हो जाएगा। फिर मैंने आप लोगों को बताया था स्टूडेंट्स कि इनके बीच में यहाँ पर, यहाँ पर ऐसे वॉल्व्स प्रेजेंट होते हैं, तीन वॉल्व्स बताए थे। ये है, ये जो वॉल्व्स हैं ये हैं आपके ट्राइकस्पिड वॉल्व्स। याद आ रहा है कुछ लास्ट क्लास का? ट्राइकस्पिड वॉल्व्स हो, हो जाएंगे स्टूडेंट्स ये, और ये जो है इधर साइड के ये हो जाएंगे आपके बाइकस्पिड वॉल्व्स। डन, वो ट्राइकस्पिड एंड ये बाइकस्पिड वॉल्व्स। वॉल्व्स क्या होते हैं मैम? वॉल्व्स होते हैं स्टूडेंट्स जो ब्लड के बैक फ्लो को रोकेंगे। बैक फ्लो मतलब कि जैसे जब यहाँ पर ब्लड आएगा ना, अभी मैं आपको सब बताऊंगी, देखो वॉल्व्स का क्या होता है, बस आप इतना देखो कि valves prevent the back flow of blood. समझ में आ गया इतना पॉइंट आप लोगों को। फिर एक एक वॉल्व यहाँ पे प्रेजेंट होंगे ऐसे, इन वॉल्व्स को, इन दोनों वॉल्व्स का नाम सेम ही है, ये है आपके सेमी ल्यूनर वॉल्व्स। रुकिए, सेमी ल्यूनर वॉल्व्स। ये क्या हो जाएंगे स्टूडेंट, आपके सेमिल्यूनर वॉल्व्स हो जाएंगे। समझ में आ गई वाली चीज? यस मैम, हमें ये चीज समझ में आ गई है। चलिए आप देखिए, अब मान लीजिए कि ये आपके ब्लड बॉडी ऑर्गन से आ रहा है, अभी तक आपको इतना समझ में आया ना। अब आप देखिए, और यहाँ पर ऊपर लंग्स हैं, यहाँ पर ऊपर लंग्स हैं, समझ जाओ ये लंग्स है, मतलब मैं बना नहीं रही हूँ, मैं सिर्फ लिख रही हूँ जो आप समझ जाए कि वहाँ पे लंग्स हैं। अब आप देखिए, अब आप यहाँ पे क्या देखेंगे, यहाँ पर ये बॉडी ऑर्गन्स हैं, ये क्या है, ये है बॉडी ऑर्गन्स, बॉडी ऑर्गन्स। तो मान लीजिए इस बॉडी ऑर्गन में से यहाँ पे सेल्स ने यूज कर लिया सारा ग्लूकोज और सी ओ टू वगैरह, यूरिया वगैरह सब कुछ डाल दिया इसके अंदर, ऑक्सीजन वगैरह सब कुछ ले ली इससे। तो हम ये देखेंगे स्टूडेंट्स कि देयर इज अ, यहाँ से एक मेन वेन आएगी। मेन वेन क्यों बोलेंगे हम लोग इसको, ये सबसे बड़ी वेन है जो पूरी बॉडी का डीऑक्सीजनेटेड ब्लड हार्ट के पास वापस लेकर आ रही है। ये मैम ने कल ही आप लोगों को कॉन्सेप्ट बताया था, मतलब लास्ट सेशन में ये चीज मैंने आपको बताई थी कि जो आपका वेन है वो हमेशा ब्लड को वापस लेकर आएगा टुवर्ड्स द हार्ट। तो हम ये देखेंगे ये लेकर आएगी इस तरीके से, ऐसे लेकर आएगी। और ये कहाँ एंट्री लेगी इसकी, इसकी एंट्री होगी स्टूडेंट्स कहाँ पर मैम, इसकी एंट्री होगी यहाँ पे राइट एट्रिया में। राइट एट्रिया में इसकी क्या होगी स्टूडेंट्स, एंट्री होने वाली है, हो जाएगी इस तरीके से एट्रिया में एंट्री इसकी। और ये जो है ना, ये पीछे से घुमा लो एरो को ऐसे, सेमिलुनर वॉल्स यहाँ पर है, डन। यहाँ पे बीच में भी होती हुई जाएगी, but it is not visible to you because यहाँ पर मैंने नेम्स लिखे हुए हैं। तो यहाँ पर अब आप देखेंगे स्टूडेंट, यहाँ पर एंट्री होगी है ब्लड की, यहाँ पर ब्लड आ गया, ये ब्लड है, ये ब्लड यहाँ पे भर रहा है। हम्म, अब आप देखेंगे यहाँ पर ऐसे ब्लड भरेगा, डन। अब आप देखेंगे कि यहाँ पर इन वॉल्स पर प्रेशर पड़ना शुरू हो जाएगा। देखिए ऐसे ही, मान लो मेरा फेस क्या है, मेरा फेस है क्या, ये एट्रिया, राइट एट्रिया। अब यहाँ पर ये ब्लड आ रहा है, आ रहा है, देखो ऐसे ब्लड भरे जा रहा है, भरे जा रहा है, भरे जा रहा है, भरे जा रहा है, एक इस तरीके से ऐसे एक प्रेशर लगेगा, ऐसे ऐसे एक प्रेशर लगेगा। दिस प्रेशर, ये जो प्रेशर रहेगा ना स्टूडेंट यहाँ से, ये क्यों होगा, क्योंकि ब्लड यहाँ पे ख-, खुलेगा और आप ये देखेंगे कि वेंट्रिकल यूं हो जाए, मतलब ये जो वो है ना वॉल्स यूं रहेंगे और धड़ाम तरीके से पूरा ब्लड नीचे यहाँ पे ऐसा आ जाएगा। कैसा आएगा देखो साइड में दिखाती हूँ। जैसे ये हार्ट है, ये हार्ट है। हम्म, तो यहाँ पे क्या होगा स्टूडेंट, ये जो वॉल्स है ना ये यूँ खुल जाएँगे, ऐसे खुल जाएँगे ऐसे वॉल्स, और यहाँ पर जो ब्लड भर रहा था, यहाँ पर ये जो ब्लड था वो अब कहाँ जाएगा, वो यहाँ पर आ जाएगा। समझ गया मेरा पॉइंट? यहाँ पे, यहाँ पे भरना शुरू हो जाएगा, ऐसे ब्लड की एंट्री हो जाएगी नीचे। डन। तो हम यहाँ पे देखेंगे कि मैम ब्लड की एंट्री ऐसे हो जाएगी वॉल्स खुलने की वजह से। वॉल्स खुल गए ना, देखो वॉल्स खुल गए, एंड वॉल्स जैसे ही खुले तो ब्लड की एंट्री कहाँ पर हो गई, वेंट्रिकल में हो गई। समझ रहे हो इतने पॉइंट को? अब वो वेंट्रिकल ऐसे ही यहाँ पर देखो, ये मत सोचना कि पहले मैम राइट वाले का काम होगा फिर लेफ्ट वाले, नहीं नहीं नहीं, साथ में ही काम चलता है। साथ में कैसे चलता है, यहाँ पर मैम जैसे अब ये पुश मारेगा लंग्स को, लंग्स इसको पुश मारेंगे इस तरीके से। अब हम ये चीज नोटिस करते हैं कि अब क्या होगा, अब ये होगा कि अब ये जो ब्लड है, ये जो ब्लड है ये कहाँ पुश मारा जाएगा स्टूडेंट, ये पुश मारा जाएगा लंग्स में। कहाँ पुश मारेंगे हम लोग इसको, हम लोग इसको पुश मारेंगे टुवर्ड्स द लंग्स। क्यों मारेंगे मैम, क्योंकि ये ब्लड है, देखो ये ब्लड जो है ना इसके अंदर, दिस ब्लड, ये जो ब्लड है, ये वेना कावा जो है ये क्या कैरी कर रही है, कैरी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी कर रही है, कैरी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। अब आप देखेंगे यहाँ पर कि अब जब ये लंग्स के पास जाएगा तो लंग्स से इसको क्या मिल जाएगी, ऑक्सीजन मिल जाएगी। देखो आप यहाँ पे देखो, अब मान लो ये लंग्स के पास आ गया और यहाँ पे ये कैपाइलरीज बनेंगे, आपको पता ही है एल्वियोलाई में कैपाइलरी होती है यहाँ पे। अब ये जो ब्लड है वापस से यहाँ पे ऑक्सीजनेट हो गया, तो अब ये ब्लड वापस से कहाँ पर आएगा स्टूडेंट्स, ये ब्लड ऐसे ऐसे यहाँ पर अंदर उसकी एंट्री हो जाएगी। देखिए अब देखिए, अब यहाँ से ये जो ब्लड है, अब जो डीऑक्स, अ, मतलब जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है यहाँ पे, ये जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो यहाँ पर एंट्री लेगा, लेगा एंट्री, मानते हो मेरी बात, यहाँ पे एंट्री लेगा इसके थ्रू। हम्म, अरे इसके थ्रू नहीं लेगा, इधर साइड से गलत बना दिया मैंने, एक मिनट, इस वाले के थ्रू नहीं लेगा। हम्म, देखो क्या होगा, यहाँ से ये यहाँ से आएगी ऐसा और ये यहाँ पे घुसेगी, एट्रिया के थ्रू होगी ना एंट्री, एट्रिया के थ्रू एंट्री होगी, हम्म, एट्रिया के थ्रू एंट्री होगी और ब्लड एंट्री ले लेगा यहाँ से, ब्लड की यहाँ पर ऐसे एंट्री हो जाएगी एंड देन ब्लड फिर यहाँ पर भरेगा लेफ्ट एट्रिया में, लंग्स से आया हुआ ब्लड यहाँ पर लेफ्ट एट्रिया में भरना शुरू हो जाएगा। तो अब हम देखेंगे जब वो ब्लड भरेगा तो क्या होगा, ये एट्रिया है, ये एट्रिया है मेरा फेस, एंड यहाँ पे क्या हो रहा है, ऐसे भर रहा है, भर रहा है, भर रहा है, ये वॉल्स है, मेरे हाथ वॉल्स है, तो क्या होगा, एक प्रेशर लगेगा, एक कांस्टेंट प्रेशर लगता रहेगा वॉल्स पे, and then the valves will open like this and the blood will go down like this into the ventricles. So what you will observe here, you will observe that कि ma'am the valves will open like this, and the blood and the blood enters from here to here, and पूरे के पूरे वेंट्रिकल्स बढ़िया होकर भर जाएंगे। अब मैंने आप लोगों को एक पॉइंट बताया था कि हार्ट से, हार्ट से जो लंग्स के पास ब्लड लेकर जाएगी वो होगी आर्टरी, और कौन सी होगी, वो होगी पल्मोनरी आर्टरी। तो ये जो गई है ना, ये जो गई है लंग्स के पास, तो इसका क्या नाम हो जाएगा स्टूडेंट, इसका नाम हो जाएगा मैम पल्मोनरी, यहां लिख रही हूं मैं इसको, पल्मोनरी आर्टरी। अब आपने ये चीज नोटिस करी कि यहाँ पे लंग्स से लेफ्ट एट्रिया में जब ब्लड आया तो ये आएगा वेन के थ्रू। मैंने आपको क्या बताया था, वेन से आप याद रखेंगे वापस ब्लड कहां पर आने वाला है, ब्लड किसके पास वापस आने वाला है, हार्ट के पास वापस आने वाला है। तो this is your pulmonary vein, this is what, this is your pulmonary vein. समझ में आ गया वाली चीज आप लोगों को। अब मैम दोनों ही, दोनों के अंदर ही ब्लड भर चुका है, ठीक है मैम, इसमें भी भर चुका है और इस वाले में भी। तो अब वेंट्रिकल अपना काम करना शुरू करेंगे। तो एट्रिया, जब अभी तक एट्रिया क्या कर रहे थे, एट्रिया यूं पिचक गए थे, पिचक ऐसे पिचक। तो कैसे, मतलब कि अगर मैं इस फिगर में दिखाऊं आप लोगों को, यहाँ पे एट्रिया यूं, एट्रिया की हालत डाउन हुई पड़ी थी, अभी तक एट्रिया का पिचका वाला हाल हुआ पड़ा था जब उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट करके ब्लड डाला। बट अब वेंट्रिकल का चांस है, वेंट्रिकल पिचकेंगे। अभी तक क्या हुआ, अभी तक हुआ मैम एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट कर रहे थे, एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट का मतलब होता है ऐसे कंप्रेस हो रहे थे। तो हमने देखा पहले स्टेप में एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट हो गया, हम्म, हुआ एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट। अब मैम क्या होगा, जब वेंट्रिकल में पूरा ब्लड आ जाएगा तो वेंट्रिकल को कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, और जिस दौरान वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेंगे स्टूडेंट्स उसी दौरान एट्रिया रिलैक्स भी करेंगे। अब एट्रिया का सारा काम हो गया, एट्रिया पड़ा है रिलैक्स, कुछ नहीं करना भाई, कुछ नहीं करना, सारा काम हो गया अपना। अब दबा के एसी वेसी में बैठो, मस्त अपना फोन चलाओ, खाना पीना सब खाओ, ये करेंगे अब एट्रिया। अब एट्रिया कहेंगे बेटा हम तुम्हें देखेंगे वेंट्रिकल तुम क्या करोगे। तो सेकंड स्टेप में क्या होगा, अब एट्रिया रिलैक्स, देखो अब वेंट्रिकल की खत्म वो शामत आएगी, वेंट्रिकल यूं पिचक जाएंगे, पुचक करके ऐसे पुचक जाएंगे, हम्म, इस तरीके से, इस तरीके से वेंट्रिकल पिचक जाएंगे, पिचक गए वेंट्रिकल। अब क्या होगा स्टूडेंट, अब जो वेंट्रिकल है, अब जो वेंट्रिकल है वो पुश करेंगे ब्लड को, तो वेंट्रिकल क्या करेंगे, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन यूं चलेगी वेंट्रिकल की, वेंट्रिकल यूं कॉन्ट्रैक्ट मारेंगे, ठीक है। तो अब जब वेंट्रिकल इस तरीके से कॉन्ट्रैक्ट करेंगे स्टूडेंट्स, तो what you will observe, you will observe that कि यहां से ब्लड निकलेगा, यहां से ब्लड निकलेगा, ठीक है, ये वाला, वो भी कौन सा वाला, वो भी कौन सा वाला, देखो एक पॉइंट मैंने आपको यहाँ पे याद रखना है कि जिस टाइम एट्रिया, मैंने क्या बोला था, ऐसा नहीं होगा कि पहले राइट वाली साइड लंग्स में जाएगी, एट्रिया भी दोनों साथ में भरेंगे और वेंट्रिकल भी दोनों साथ में पुश करेंगे।
ये जो सीन हुआ है ना, दोनों एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट कर रहे थे, ये इसका मतलब है कि जिस टाइम पर यहाँ पे ब्लड भरा तो उस टाइम पर एट्रिया ने वो ब्लड वेंट्रिकल में डाला, राइट एट्रिया ने जो बॉडी से आया हुआ ब्लड था राइट एट्रिया के पास, उसने राइट वेंट्रिकल को वो ब्लड दे दिया। अब यहाँ पर स्टूडेंट, यहाँ पर ऊपर से लंग से आ गया ब्लड, अब वो एट्रिया ने लेफ्ट वेंट्रिकल को दे दिया। तो ये दोनों काम साथ में हो रहे थे, दोनों एट्रिया साथ में काम कर रहे थे। अब दोनों ही वेंट्रिकल साथ में पुश मारेंगे, मतलब जब ये पुश करेंगे तो ये वाला ब्लड ऊपर जाएगा लंग्स में और यहाँ से ब्लड बॉडी से बाहर जाएगा। तो अब हम देखेंगे student with the help of a क्या, विद द हेल्प ऑफ किसके थ्रू मैम यहाँ पर आपकी क्या होने वाली है एक ये, ये जो मैं आपको बना रही हूँ ना लाइक येलो में, ये, ये जो है इसके थ्रू पूरा ऑक्सीजनेटेड ब्लड बॉडी से बाहर निकलेगा। और ये क्या है, ये है मैम ऑर्टा। क्या है ये, ये ऑर्टा है। और यहाँ से ये ऐसे ऑर्टा कहाँ एंट्री ले लेगी, ऐसे। दिस इज योर ऑर्टा। क्या है स्टूडेंट, ये है आपकी ऑर्टा। और ऑर्टा यहाँ पे फिर वही यहाँ पे ऐसे कैपिलरी में टूटेगी, देन अल्टीमेटली फिर ये साइकिल शुरू हो जाएगी। ये चीज रिपीटेडली होती रहे, होती रहेगी। अब double circulation क्या था मैम, देखिए पहले पूरी बॉडी का डीऑक्सीजनेटेड ब्लड हार्ट में गया, कौन सी साइड, राइट साइड। फिर वो जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड था वो लंग्स में गया, फिर लंग्स ने उसको वापस से हार्ट में भेजा, वापस से उसको बॉडी में नहीं डाला गया। ऐसे नहीं है कि लंग्स से डायरेक्ट बॉडी में चली जाएगी, नहीं नहीं नहीं। यहाँ से क्या होगा, यहाँ से अब लंग्स से कहाँ गई चीज, हार्ट में आई वापस। अब हार्ट इसको वापस से कॉन्ट्रैक्शन के थ्रू बॉडी से बाहर फेंकेगा with the help of aorta. And दो बार ब्लड की एंट्री जो हुई है ना इस तरीके से, यही है double circulation. समझ गए? अगर इसमें थोड़ा कॉम्प्लेक्स लग रहा है तो एक और डायग्राम बता दूं, ब्लॉक डायग्राम। चलो भाई पहले इसका स्क्रीनशॉट लो, आओ जरा ब्लॉक डायग्राम देखो। अब तुम इसका देखो, एक ब्लॉक बना लेना, एक ब्लॉक बनाना, बना लोगे एक ब्लॉक, डन, आपने बना लिया ब्लॉक डायग्राम। आप इसको कंसिडर करना ऊपर वाले को राइट एट्रिया। ये ब्लॉक डायग्राम है स्टूडेंट्स double circulation का, आप हेडिंग लगा सकते हैं block diagram of double circulation. Double circulation का ब्लॉक डायग्राम है। अब नीचे हो जाएगा आपका क्या, राइट वेंट्रिकल। क्या हो जाएगा स्टूडेंट? नीचे हो जाएगा राइट वेंट्रिकल। इधर साइड आ जाओ, ये हो जाएगा आपका क्या, लेफ्ट एट्रिया, और ये हो जाएगा लेफ्ट वेंट्रिकल। बना लोगे ये चार डिब्बे तो बना ही लोगे। हाँ ये भी नहीं बन रहे तुम लोगों से, हाँ ये भी नहीं बन रहे हैं, बनाओ इनको। फिर उसके बाद यहाँ पर मान लो ये है बॉडी, ये है यहाँ पे मान लो बॉडी पार्ट्स, ये बॉडी पार्ट्स हो गए स्टूडेंट, और यहाँ पर ऊपर हो जाएँगे लंग्स। समझ गए मेरा पॉइंट अब तुम लोग? अब क्या होगा, अब मैं देखो एक ही उससे दिखाऊँगी, एक ही कलर से, I am not using too much colours, एक ही कलर में दिखाऊँगी। अब क्या होगा स्टूडेंट, अब ये होगा कि मैम बॉडी पार्ट से, बॉडी पार्ट से जो ब्लड है वो यहाँ से निकलेगा, वो निकलेगा मैम और वो पहुंचेगा राइट एट्रिया में। आ गया राइट एट्रिया में। किसके थ्रू निकला ये जो मैंने, ये जो मैंने आपको लाइन दिखाई है, this is called vena cava. क्या है स्टूडेंट? ये है वेना कावा। ये आपकी क्या है? वेना कावा है। This is vena cava, done. उसके बाद स्टूडेंट्स यहाँ से राइट एट्रिया में ब्लड आ चुका है। अब वो राइट एट्रिया से जाएगा राइट वेंट्रिकल में। कहाँ जाएगा? राइट वेंट्रिकल में। अब राइट वेंट्रिकल इसको पुश मारेगा, देखो एरो के थ्रू देखते रहो, लंग्स में। किसके थ्रू? लंग्स में। लंग्स में मार देगा। हम्म, किसके थ्रू मारेगा जल्दी बताओ? पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू। तो ये जो है ये क्या हो जाएगी स्टूडेंट आपकी? पल्मोनरी आर्टरी। ये हो जाएगी पल्मोनरी आर्टरी, हो जाएगी पल्मोनरी आर्टरी। अब वो जो लंग्स हैं वो उसको ऑक्सीजनेट करके, देखिए ये जो है यहाँ पे जो पूरा ब्लड है, ये जो वेना कावा कैरी कर रही है, this is deoxygenated blood, this is deoxygenated blood, done. उसके बाद लंग्स जो होंगे, लंग्स उसको पुश मारेंगे कहाँ पर? इनटू द लेफ्ट एट्रिया। कहाँ पुश मारेंगे? लेफ्ट एट्रिया में पुश मारेंगे। बट ये जो ब्लड है किसके थ्रू एंट्री लेगा? किसके थ्रू एंट्री लेगा मैम? ये एंट्री लेगा पल्मोनरी वेन के थ्रू। किसके थ्रू एंट्री होगी स्टूडेंट्स इसकी? पल्मोनरी वेन के थ्रू एंट्री होने वाली है इसकी। समझ रहे हो मेरे इस पॉइंट को? यस मैम, अब हमें समझ में आ रही है चीज। अब ये जो पल्मोनरी वेन है, ये पल्मोनरी वेन इस ब्लड को पुश मारेगी लेफ्ट वेंट्रिकल में, मारेगी, मानते हो मेरी बात। अब ये जो लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड आएगा, देखिए पल्मोनरी वेन कैसा ब्लड कैरी कर रही है मैम? पल्मोनरी ब्लड जो वेन है वो कैरी कर रही है ऑक्सीजनेटेड ब्लड को।
ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी कर रही है। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि जब एंट्री होगी उसकी किसमें, लेफ्ट वेंट्रिकल में, किसमें होगी, लेफ्ट वेंट्रिकल में एंट्री होगी। तो अब यहाँ से पूरा का पूरा ब्लड बॉडी को डाला जाएगा। तो इट लुक्स लाइक दिस। मैं आपको ऐसे दिखा रही हूँ, उधर से नहीं घुमा रही। तो अब यहाँ से वेंट्रिकल पुश मारेगा एंड वो पुश किस तरीके से मारेगा, ऐसे ऐसे मार देगा पुश, मारेगा पुश, लेफ्ट वेंट्रिकल इस तरीके से पुश मारेगा। तो अब ब्लड यहाँ से होता हुआ, ये होता हुआ, ये जाएगा बॉडी पार्ट्स को। और ये जो एरो है ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, किसके थ्रू जाएगा ब्लड स्टूडेंट, ये जाएगा ऑर्टा के थ्रू। तो aorta is the main artery जो क्या कैरी कर रही है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी कर रही है। तो ऑर्टा के अंदर क्या हो जाएगा आपका, oxygenated blood, as simple as that. क्या बड़ी बात है, ये है double circulation. देखो पहले हार्ट में आया ब्लड, एक बार एंट्री हुई हार्ट में, देखो ये तो वन फर्स्ट स्टेप है जब एंट्री हुई, फिर लंग्स में जाके वापस से हार्ट में आया, तो दो बार एंट्री हुई ना, दो बार एंट्री हुई ना हार्ट, हार्ट में ब्लड की, तो यही तो है double circulation. ये ब्लॉक डायग्राम, जिसको ये वाला डायग्राम नहीं आ रहा है कि मैम ये बहुत टफ है, तो मत बनाओ, ये बना के आ जाना एग्जाम में, कोई दिक्कत नहीं है। दोनों डायग्राम्स मैम ने बता दिए आप लोगों को, क्योंकि उ-, उसको बताने का क्या रीजन होता है, आपको बुक में ऐसे गिवन होता है, तो आपको ये चीज जरूर आनी चाहिए। समझ रहे हो मेरा वाला पॉइंट? यस मैम, डन, ये वाला हो गया। अब हम इसको पढ़ लें एक बार, ठीक है, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लिया आप लोगों ने। चलिए अब मैं पढ़-, पढ़ाती हूँ इसको। हम्म, चलिए देखिए, the left side of heart act as one pump which pump blood into whole body. देखिए जो लेफ्ट साइड है हार्ट की वो बॉडी को क्या कर रही है, ब्लड पंप कर रही है, और जो राइट साइड है बॉडी की वो लंग्स को ब्लड पंप कर रही है। समझो इस पॉइंट को। The right side of heart act as another pump which pump body blood only into the lungs. Lungs में ब्लड, ध्यान से देखो, राइट वाली साइड लंग्स में ब्लड डाल रही है, समझ रहे हो मेरा पॉइंट। और जो लेफ्ट वाली साइड है वो बॉडी में, वो बॉडी में मार रही है ब्लड को। डन, आगे बढ़ जाऊं मैं, okay ma'am. Next we can see from the figure that the left side of heart is completely separated from the right side. देखिए आप एक चीज नोटिस कर पा रहे होंगे कि ये जो लेफ्ट वाली साइड, वो जो राइट वाली साइड है वो लेफ्ट वाली साइड से कंप्लीटली क्या है, मतलब कि सेपरेट है। किसके थ्रू, मैंने आपको बताई थी ये चीज, इसको हम बोलते हैं सेप्टम। क्या बोलते हैं स्टूडेंट हम इसको, सेप्टम। तो सेप्टम एक ऐसी दीवार है जिसने राइट साइड को लेफ्ट साइड से अलग कर रखा है, called septum. The two pumps in the heart work independently, और ये आपस में मतलब कि इंडिपेंडेंटली काम कर रहे हैं। Next, the separation of left and right side of the heart is necessary. अब देखिए आप सोच रहे होंगे मैम क्यों जरूरी है, जरूरी है स्टूडेंट्स, बहुत ज्यादा जरूरी है राइट साइड को लेफ्ट साइड से सेपरेट करने का। उसका रीजन क्या है, देखिए आप, आपकी एक साइड में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है और एक साइड में आपका ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है, ध्यान से समझ गए। तो अगर आपकी ये सेप्टम ना प्रेजेंट होगी तो दिक्कत क्या हो जाएगी, वहां से दिक्कत ये हो जाएगी कि मैम दोनों ब्लड तो मिक्स हो जाएंगे और हमें फिर मिक्स्ड ब्लड मिलेगा, बॉडी को मिक्स्ड ब्लड मिलेगा तो क्या ही फायदा है। तो मतलब मैम हमारी बॉडी इतनी एफिशिएंटली काम नहीं कर पाएगी क्योंकि ब्लड में फिर ज़्यादा ऑक्सीजन, ऑक्सीजन और CO2 की कॉन्सेंट्रेशन प्रेजेंट रहेगी। तो इस वजह से हमें क्या करना पड़ता है, हमें ये जो मतलब कि जो सेप्टम के थ्रू सेपरेशन है ये हमारे लिए सही है, जिससे प्रिवेंशन होता है किस चीज़ का, मिक्सिंग ऑफ ब्लड का, ब्लड मिक्स नहीं होता है। The separation of left and right side of the heart is necessary to prevent the, to prevent the, uh, mixing of the oxygenated blood on the left side with the deoxygenated blood on the right side. समझ में आ गया वाला पॉइंट आप लोगों को, क्या चीज आपको चमक चुकी है? यस मैम। चलिए next, before we describe the circulation of blood in the human with the help of diagram, we should keep the following points into mind. देख लेते हैं कौन कौन से पॉइंट्स है। देखिए फर्स्ट पॉइंट क्या है, the blood circulate in our body in two form. दो फॉर्म में हमारी बॉडी में ब्लड सर्कुलेट करता है, ये बात आप लोग जानते हैं कि दो, दो फॉर्म में होता है, एक होता है ऑक्सीजनेटेड फॉर्म में, एक होता है डीऑक्सीजनेटेड फॉर्म में। Oxygenated blood and deoxygenated blood. The blood carry oxygen, जो ब्लड होता है जो ऑक्सीजन कैरी करता है, हम उस ब्लड को क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स, ऑक्सीजनेटेड ब्लड बोलते हैं। We get oxygenated blood in, in the lungs. हमें कहाँ से मिलता है ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड? लंग्स के थ्रू मिलता है। Where the fresh oxygen of air passes into blood, जब जिसमें हम देखते हैं कि जो हम ऐसे इनहेलेशन करते हैं तो इसके थ्रू फ्रेश एयर हमारी बॉडी में आती है, वो लंग्स में जाती है और लंग्स उसको किसको दे देते हैं, ब्लड को दे देते हैं। The blood having no oxygen, जिसमें ऑक्सीजन नहीं होती है, is called deoxygenated blood. The deoxygenated blood is formed in all organs of the body. अब जो ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है स्टूडेंट्स, ये हर बॉडी में बनता है, मतलब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड नहीं बनता, इज इन द सेंस हम ये बोल सकते हैं कि जो ऑक्सीजन उन सेल्स को मिलती है वो उस ऑक्सीजन का इस्तेमाल करने के बाद उसका यूज कर लेते हैं फॉर रेस्पिरेशन, और वहां से क्या निकालते हैं स्टूडेंट, वहां से CO2 गैस को प्रोड्यूस करते हैं, और उस CO2 गैस के प्रोड्यूस होने की वजह से, ब्लड में आने की वजह से हम लोग क्या चीज नोटिस करते हैं कि वो ब्लड हो जाता है डीऑक्सीजनेटेड। समझ में आ गया वाला point? Yes ma'am. The deoxygenated blood is formed in all the organs of the body except lungs. Lungs में नहीं बनता। This is because when the oxygenated blood passes through the organ of the body, the body cells up its oxygen and make it deoxygenated. अब क्या करती हैं, ये क्यों बनता है डीऑक्सी ब्लड? क्योंकि वही चीज बताई है मैम ने, जो सेल्स होती हैं वो इसमें से ऑक्सीजन यूज करके उसको रेस्पिरेशन में यूज कर लेती हैं और वहां से फॉर्मेशन होता है CO2 गैस का। The deoxygenated blood however carries carbon dioxide in it. और जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है स्टूडेंट्स, उसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट होता है। Then which is produced during respiration in body cells. समझ में आ गया वाला पॉइंट? यस मैम, ये चीज हमें समझ में आ चुकी है। नेक्स्ट आ जाइए। अब स्टूडेंट सेकंड पॉइंट क्या रखना है, तो फर्स्ट पॉइंट तो आपको समझ में आ गया कि मैम ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। अब सेकंड पॉइंट क्या है, second point to remember is that when blood circulates in the body then it supply oxygen. जब देखिए, जब ब्लड सप्लाई कर रहा होता है ना, तो वो oxygen, digested food, nutrients, mineral, इन सबको भी क्या कर रहा होता है, सप्लाई कर रहा होता है। जैसे केमिकल्स में हार्मोन्स, एंजाइम्स, All the cells of the body, it also carries back waste product like CO2 etcetera from body cells. और वो क्या करता है, देखिए जिस टाइम वो लेके अच्छी चीज़ें लेके जाता है, बट वो बुरी चीज़ें वापस लेकर आता है। अच्छी चीज़ों में जैसे ऑक्सीजन आ गया, ग्लूकोज आ गया, न्यूट्रिएंट्स आ गए, आपका केमिकल्स आ गए, जैसे, अ, एंजाइम्स आ गए, हार्मोन्स आ गए। The heart beat non stop all the time. Heart non stop beat कर रहा है, हार्ट नॉन स्टॉप बीट कर रहा है। The heart beat is due to the rhythmic contraction and relaxation of the heart muscle which make up the atria and ventricle. और ये हार्ट का देखिए, हमारा हार्ट जो होता है ना स्टूडेंट, एक वर्ड होता है मायोजेनिक। हमारा हार्ट मायोजेनिक है। मायोजेनिक हार्ट का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स, कि हमारा हार्ट अपनी ही मसल के द्वारा कंट्रोल कराया जाता है, उसके ऊपर ब्रेन का कोई कंट्रोल नहीं है। जैसे कि हमारी नॉर्मल सेल, नॉर्मल मसल जो कॉन्ट्रैक्ट करती है ना, हार्ट वाली को छोड़ के जो normal cell contract, uh, normal muscle contract करती है, तो वो न्यूरॉन के सिग्नल से करती है। बट हार्ट ऐसा नहीं करता, हार्ट खुद ही कॉन्ट्रैक्ट करता है, खुद ही रिलैक्स करता है। Please note that the two atria, left atria, atrium and right atrium contract together. यही चीज मैंने आपको बताई थी, ऐसा नहीं होगा पहले एक साइड काम करेगी फिर दूसरी साइड, नहीं नहीं नहीं, दोनों ही एट्रिया साथ में कॉन्ट्रैक्ट करेंगे और दोनों ही वेंट्रिकल साथ में कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। बट जिस टाइम वेंट्रिकल, वो जिस टाइम एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट कर रहे होंगे ना, उस टाइम वेंट्रिकल शांत पड़े होंगे, और जिस टाइम वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो एट्रिया शांत पड़े होंगे। ये पॉइंट आप याद रखना। Please note that the two atria, वही बताया मैंने, contract together and relax together, and ventricle contract together and relax together. The contraction of two atria is immediately followed by the contraction of two ventricle. मतलब ये इमीडिएटली काम करते हैं, ये इमीडिएटली काम करते हैं। यू वोंट बिलीव, आपका पूरा का पूरा जो ब्लड है ना, कितना है आपकी बॉडी में, five, five to five point five litre, इतना ही है। हम्म, अ, मतलब कि इतना आपके बॉडी में ब्लड है। एक मिनट में ना आपकी बॉडी पूरा फिल्टर मार देती है उसको, ऑक्सीजन से डीऑक्सीजनेटेड, डीऑक्सीजनेटेड से ऑक्सीजनेटेड, उसको करने में बॉडी बहुत एफिशिएंटली काम कर रही है। अब आप देख लो कितना ज़्यादा, समझ रहे हो मेरा ये वाला पॉइंट आप लोग? यस मैम, हट जाओ मैम यहाँ से, देखिए। चलिए नेक्स्ट आ जाते हैं। हम्म, circulation of blood in the human body. चलिए अब हम देखते हैं कि ह्यूमन बॉडी में किस तरीके से ब्लड सर्कुलेट होता है। तो यहाँ से शुरू करते हैं, कैसे होता है, चलिए देखते हैं। When the muscle of all the four chambers of the heart are relaxed, the pulmonary vein bring the deoxygenated blood. अच्छा, आपको पता है वन मिनट में कितनी टाइम्स आपका हार्ट बीट कर जाता है? हम्म, बताइए। 72 टाइम्स, 72 टाइम्स आपका हार्ट वन मिनट में बीट कर जाता है। उस बीटिंग का मतलब क्या है मैम? उस बीटिंग का मतलब होता है कि जितनी बार वो बीट कर रहा है ना, वो जितनी बार बीट कर रहा है, मतलब वो उतनी बार ही डीऑक्सी ब्लड को ऑक्सीजनेट करके बॉडी को वापस डाल रहा है। समझ रहे हो मेरा ये वाला पॉइंट आप लोग? Uh, the pulmonary vein bring the oxygenated blood from the lungs. आपको ये चीज़ पता है कि जो मसल्स होती हैं फोर chambers में हार्ट, वो रिलैक्स रहती है। वो रिलैक्स कब रहती हैं? क्योंकि जिस टाइम पे जो पल्मोनरी वेन है, वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड, अ, ला रही होती है वापस से लंग से, और जो लेफ्ट एट्रिया है, अ, हार्ट के अंदर, ठीक है, मतलब पहले शांत पड़े हैं, शांत पड़े हैं बिल्कुल, ना एट्रिया रिलैक्स कर रहा ना वेंट्रिकल, दोनों शांति से पड़े हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ब्लड भरे जा रहा है, भरे जा रहा है, भरे जा रहा है। बताइए मैंने ये चीज़, पहले ब्लड भरे जाएगा, भरे जाएगा, भरे जाएगा। अब आप देखेंगे यहाँ पे, जैसे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ से पल्मोनरी वेन ऑक्सीजनेटेड ब्लड ला रही है, तो यहाँ से लेफ्ट एट्रिया भरे जा रहा है, भरे जा रहा है, भरे जा रहा है, भर गया, डन। हम ये देखेंगे यहाँ से पल्मोनरी आर्टरी, अ, कहाँ गई, नहीं नहीं, जो वेना कावा है वो ब्लड ला रही है, राइट एट्रिया भरे जा रहा है, भरे जा रहा है, भरे जा रहा है, दो चारों रिलैक्स है, कोई दिक्कत नहीं है। ये बोल रहे हैं चल भाई भर ले तू, ब्लड भर ले दोनों में। अब क्या होगा, अब जब ब्लड भर जाएगा तो क्या होगा, यहाँ से ब्लड एंट्री लेगा वेंट्रिकल्स में। अब देखो मोस्ट ऑफ द ब्लड तो ऐसे ही आ जाता है, मोस्ट ऑफ द ब्लड तो ऐसी प्रेशर की वजह से नीचे आ जाता है, थोड़ा सा ही ब्लड बचता है, अ, एट्रिया में जो कॉन्ट्रेक्शन की वजह से आता है, तो जितना भी ब्लड है वो कॉन्ट्रैक्ट करके एट्रिया दे देंगे। अब वेंट्रिकल के पास ब्लड आ गया, अब उस टाइम पर एट्रिया हो जाएंगे दोनों रिलैक्स, दोनों एट्रिया हो जाएंगे रिलैक्स। अब जो वेंट्रिकल है, जो वेंट्रिकल है अब वो क्या करेगा, अब वो क्या करेगा, अब वो पुश करेगा, कैसे, वो कॉन्ट्रैक्ट करेगा। हम्म, तो दोनों ही वेंट्रिकल एक साथ कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, जिसके थ्रू ये जो राइट वेंट्रिकल है ये कहाँ देता है ब्लड को, लंग्स में, और ये जो लेफ्ट वेंट्रिकल है ये कहाँ देता है, बॉडी ऑर्गन्स को। समझ में आ गया वाला पॉइंट, ये है, this is the block diagram of double circulation. समझ में आई वाली चीज? यस मैम, ये चीज हमें समझ में आ रही है। नेक्स्ट, नेक्स्ट फिर जो होता है, जो आपका लेफ्ट एट्रिया है वो कॉन्ट्रैक्ट करता है, oxygenated blood is pushed into left ventricle, यही यहाँ से यहाँ पर आएगा through the valve one. Valve one क्या है स्टूडेंट्स, ये, ये कौन सी बात हो रही है मैम, ये बात कर रहे हैं ट्राइकस्पिड वॉल्व की। फिर जो लेफ्ट वेंट्रिकल है वो कॉन्ट्रैक्ट करेगा, the oxygenated blood is forced into the main artery. अब ये जो है ये यहाँ से इसको ऐसे मेन आर्टरी में भेज देगा। देन किसके थ्रू, इस मेन आर्टरी का नाम क्या है मैम, इसका नाम है ऑर्टा। क्या नाम है स्टूडेंट्स इसका, ऑर्टा नाम है। This main artery then branches, अब ये ब्रांचेस में टूट जाएगी ऐसे, कैपिलरी में टूट जाएगी into smaller arteries which go into different body organs. The smaller arteries further branch, अब ये वापस से और टूट, देखो पहले तो ये स्मॉलर आर्टरीज में टूटेगी, फिर ये और टूटेगी किसमें, कैपिलरी में। अब जो कैपिलरी में जब ये टूट गई तो मेन एक्सचेंज होगा वहां से। क्या, capillary have not been shown in figure, यहाँ पे नहीं दिखा रखी है वो, बट कोई नहीं, मैंने आपको बता रखा है कि कैपिलरी किस तरीके से टूटती है। Next, the main artery carries blood to all the organs. अब जो मेन आर्टरी है स्टूडेंट, वो आपका जो, अ, ब्लड है वो ऑर्गन्स को लेकर जा रही है, हम्म, किसको लेकर जा रही है, ऑर्गन्स को लेकर जा रही है of the body, like the head, chest, sir को, चेस्ट को, arms, stomach, intestine, liver, kidney, trunk, legs, सब जगह, लंग्स में नहीं जा रहा, बस सब जगह जा रहा है। When the oxygenated blood passes through the capillary of the body organs, then it gives oxygen to the body cell. अब जब देखो, अब वो ब्लड ऑक्सीजनेट है, ये ब्लड ऑक्सीजनेट है, तो ये इसके अंदर क्या क्या होगा, इसके अंदर ऑक्सीजन होगी, ग्लूकोज होगी, मैम एंजाइम्स होंगे, हार्मोन्स होंगे, ये सब चीज़ें इसके अंदर प्रेजेंट रहने वाली हैं। तो आप यहाँ से क्या देखेंगे कि ये सब चीज़ें ये सेल को दे देगी, उसी के बदले में सेल इसको क्या देंगे, since the blood losses oxygen, here we say that blood has been deoxygenated. अब ब्लड डीऑक्सीजनेट हो चुका है। Then the blood also give the digested food, and जो भी ब्लड के पास डाइजेस्टेड फूड जैसे ग्लूकोज मटेरियल ये सब कुछ था, वो भी वो बॉडी सेल्स को दे देगी। क्या करेगी वो, बॉडी सेल्स को दे देगी।
एट द सेम टाइम, उसी टाइम पर जो सेल्स हैं उसने जो CO2 प्रोड्यूस करा होगा as a waste material during respiration, वो ब्लड में वापस से आ जाएगा। एंड जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो बॉडी से निकलेगा। हम्म, organ enters into the main vein called the vena cava. अभी वेना कावा में एंट्री ले जाएगा students, this main vein vena cava. The main vein carries the deoxygenated blood. अब जो मेन वेन है उसने क्या कैरी कर रखा है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी कर रखा है to the right atrium of the heart. Hmm, correct, yes ma'am. चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट आ जाते हैं। अब क्या होगा, when the right atrium contract, अब जब ये ब्लड इसके अंदर भरेगा तो राइट एट्रियम मतलब भर गया तो कॉन्ट्रैक्ट करेगा, तो ये चीज आएगी राइट वेंट्रिकल में, तो blood pushes into the right ventricle through valve two, valve two मतलब कि tricuspid valve. When the right ventricle contract, अब जब राइट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ये ब्लड जाएगा लंग्स में, दिख रहा है आप लोगों को, yes ma'am. Is pumped into the lungs through pulmonary artery, और ये कौन है, ये है पल्मोनरी आर्टरी। इन लंग्स अब जो डीऑक्सीजनेट ब्लड है वो ऑक्सीजनेट हो जाएगा, releases its CO2 and absorb fresh oxygen from air, so the blood become oxygenated again. अब जो ब्लड होगा वो वापस से ऑक्सीजनेट हो जाएगा। This oxygenated blood is again sent to the left atrium. अब वापस से इसको हम कहाँ भेज देंगे, लेफ्ट एट्रियम में। फिर वही साइकिल ये बार बार रिपीट होती रहेगी। This cycle will repeat continuously. This oxygenated blood is again sent to the left atrium of the heart by pulmonary vein for circulation in the body. समझ में आ गई वाली चीज। Next, this whole process is repeated continuously. मैंने आपको बताया कि पूरा पूरा प्रोसेस कंटिन्यूअसली रिपीट होता रहेगा। In this way the blood keeps on circulating in our body. इसी तरीके से हमारी बॉडी में पूरी तरीके से ब्लड सर्कुलेट करता रहेगा without stopping, due to which all body parts keep on getting oxygen. और इसी वजह से पूरी बॉडी पार्ट्स को ऑक्सीजन मिलती रहेगी, डाइजेस्टेड फूड मिलता रहेगा, other material, uh, time to time मिलते रहेंगे। The blood circulation also keep on removing waste, और उसी तरीके से जो भी वेस्ट मटेरियल बॉडी में बन रहा है वो ब्लड के थ्रू, uh, बॉडी से बाहर होता रहेगा। समझ में आ गया? तो डबल, uh, circulation का स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा क्या है आपका फायदा भी है। एक मिनट स्टूडेंट्स, एक मिनट, एक मिनट। <clears throat> तो ऑल सेल्स में चला जाएगा स्टूडेंट, रिमूविंग वेस्ट निकल जाएगा यहाँ से। डन, आगे बढ़ जाते हैं। Next, the blood circulatory system in human being is an example of double circulation. समझ में आ गया ना आप लोगों को? भाई इतना डिटेल में double circulation बताया, अगर आप किसी ने बोला ना मैम समझ में नहीं आया तो भाई गलत बात हो जाएगी ये बहुत ज्यादा। तो double circulation मैंने बहुत अच्छे से आपको समझा दिया है, अगर अभी भी समझ में आया तो रिकैप करके देख लो ना वीडियो। चलो, this can be explained as follows. अब क्या होता है, a circulatory system in which the blood travels twice through the heart in one complete cycle of the body is called double circulation. क्या होता है ये double circulation होता है। समझ में आ गई वाली चीज? यस मैम, ये चीज हमें पूरी की पूरी समझ में आ चुकी है। In the human circulatory system, the pathway of blood from heart to the lungs and back to the heart is called pulmonary circulation. As simple as that students, जो हार्ट और लंग्स के बीच में circulation है उसको हम बोलते हैं पल्मोनरी circulation. एक बात बताओ, देखो मेरी बात सुनो जरा, कोई डरने की बात नहीं है। वो ब्लॉक डायग्राम ही बना लो या फिर ये वाला बना लो ना, ये हार्ट है और यहाँ पे लंग्स हैं, ये हार्ट और ये लंग्स हैं। तो यहाँ से ये, ये वाला मत बनाओ यार तुम, वैसे ही फिर तुम्हें लगेगा कि मैडम क्या ही हो गया है। देखो ये ब्लॉक डायग्राम बना, बताती हूँ मैं उसके थ्रू। देखो ये हो जाएगा आपका क्या student, this is your right atria, right ventricle, left atria and left ventricle, ये हो जाएगा आप लोगों का डन। उसके बाद अब आप देखेंगे यहाँ पे ये हार्ट आपका, ये पूरा क्या है, ये आपका हार्ट है, तो हार्ट है ये, और ये यहाँ पे आपका ये लंग है। तो ये बोल रहे हैं in human circulatory system the pathway of blood from heart to the lungs. ये राइट वाली साइड से, ये राइट वाली साइड है ना, इससे जो लंग्स तक का जो सफर है ना, पूरा जो पाथवे है, और बैक टू द हार्ट, इसको मतलब यहाँ से वापस से जो आएगा इसको हम बोलते हैं पल्मोनरी। तो पल्मोनरी आप लोगों को पता है कि लंग्स के लिए ही हम वर्ड यूज करते हैं पल्मोनरी। तो जो हार्ट से लंग्स तक का है, मतलब जब आप हार्ट, हार्ट से लंग्स को डिलीवर करते हैं और जब बैक टू द हार्ट और जब लंग्स से वापस से हार्ट में आता है, ये होता है आपका पल्मोनरी circulation. क्या होता है स्टूडेंट, ये आपका पल्मोनरी circulation होता है, circulation. और एक होता है सिस्टमिक। सिस्टमिक में क्या होता है स्टूडेंट, जब आपका जो ब्लड है वो हार्ट से बॉडी में जाए और बॉडी से वापस से हार्ट में आए, वो होता है आपका सिस्टमिक circulation. इट मींस कि मैम सिस्टमिक क्या होगा, यहाँ पे नीचे बॉडी है, यहाँ पे नीचे बॉडी है, तो हार्ट से, हार्ट से बॉडी में आना एंड मैम बॉडी से वापस से हार्ट में जाना, this is your systemic circulation. कोई डाउट? आप कोई डाउट है? अब तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए, हमने क्लियर कर दिया सिस्टमिक circulation. स्क्रीनशॉट लो भाई, इसका बहुत इंपॉर्टेंट बात बताई है मैंने, और इसको अपनी नोटबुक नोट्स में भी मेंशन करो इस चीज को, ले लो इसका स्क्रीनशॉट। डन। आगे देखो, the pathway of blood from the heart to the rest of the body. जो पाथवे है मतलब कि हार्ट से बॉडी में जाने का और फिर से वापस से वो हार्ट में जाने का, उसको हम बोलते हैं systemic circulation. There are two types of circulation taken together make a double circulation. और सिस्टमिक और, अ, जो पल्मोनरी circulation होता है स्टूडेंट, यही दोनों मिलकर बनाते हैं double circulation को। द एनिमल सच एज, अब आ जाओ, देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको यहाँ से बताने जा रही हूँ, यहाँ पर आओ। हम्म, देखिए जो आपके चेम्बर है ना हार्ट के, जो chambers होते हैं, chambers वही chambers तो आप समझते हैं ना, एट्रिया और वेंट्रिकल कितने आपके प्रेजेंट है। तो एक होता है फोर चेम्बर्ड हार्ट, एक होता है थ्री चेम्बर्ड हार्ट, हार्ट और एक होता है आपका टू चेम्बर्ड हार्ट। तो इसके लिए मैं आपको कुछ पढ़ाना चाहती हूँ, तो भाई आ जाओ जरा। देखो तो आपके फोर चेम्बर मतलब chambers में कितने टाइप के हार्ट होते हैं, फोर चेम्बर होता है मैम, एक होता है हमारा थ्री चेम्बर और एक होता है हमारा टू चेम्बर। तो मैम जो फोर चेम्बर हार्ट होता है हमारा, देखिए जो हमारा फोर चेम्बर हार्ट होता है, मैं एक डिफरेंस आपको यहाँ पे बना या पहले यहाँ देख लेते हैं। फोर चेम्बर हार्ट जो है हमारा, जो हमारा फोर चेम्बर हार्ट होता है स्टूडेंट्स, उसमें हम लोग देखते हैं कि इसके अंदर दो एट्रिया होते हैं, दो वेंट्रिकल होते हैं, दो एट्रिया और दो वेंट्रिकल होते हैं। वो हार्ट कुछ ऐसा होता है, देखो देखो कैसा होता है, ये एट्रिया, ये दो एट्रिया हो गए एंड ये दो वेंट्रिकल हो गए, एक ये और एक यहाँ वाला, इधर साइड वाला। तो देखिए एक, as you can see here, 1 2 3 4, तो फोर chambers हो गए। तो ऐसे को हम बोलते हैं फोर चेम्बर हार्ट। समझ में आया वाला पॉइंट आप लोगों को, फोर चेम्बर हार्ट क्या होता है, ये किसमें प्रेजेंट होता है स्टूडेंट, ये होता है आपका प्रेजेंट इन मैमल्स। मैमल्स, जितने भी मैमल्स हैं स्टूडेंट्स, उन सब में आपका क्या प्रेजेंट होता है, फोर चैम्बर हार्ट प्रेजेंट होता है। और बर्ड्स में, बर्ड्स, बर्ड्स जो होती हैं, जो मतलब के प-, पक्षी हैं, उनमें भी फोर चैम्बर हार्ट होता है। और एक एक्सेप्शन और है, एक एक्सेप्शन है क्रोकोडाइल, मतलब एक्सेप्शन क्या, क्रोकोडाइल ही लिखो, बताऊँगी वो एक्सेप्शन क्यों है। और क्रोकोडाइल में भी, अब देखो यार क्रोकोडाइल इतना बड़ा आदमी है, तुम उसको तीन चैम्बर दोगे क्या या दो चैम्बर दोगे क्या, क्रोकोडाइल। बट क्रोकोडाइल जो है स्टूडेंट वो एक रेप्टाइल है। तो हम ये चीज नोटिस करते हैं कि थ्री चेम्बर हार्ट जो होता है, जो हमारा थ्री चेम्बर हार्ट होता है, जो हमारा थ्री चेम्बर हार्ट होता है, हम ये देखते हैं ये इसमें क्या होता है, इसमें आपका, इसमें आपका दो एट्रिया होता है, मतलब एट्रिया तो दो होता है बट वेंट्रिकल एक होता है, दो एट्रिया होता है और एक वेंट्रिकल होता है, दो एट्रिया होता है और एक वेंट्रिकल होता है। इस पॉइंट को आप लोग याद रखिएगा बहुत अच्छे से। अब आप देखिए इसमें, इसके अंदर क्या होगा, जैसे दो एट्रिया हैं बट इसके साथ सीन क्या होगा, देखो वेंट्रिकल एक ही है, लो भाई कर लो जो करना है आपको। देखो एट्रिया तो दो हैं बट वेंट्रिकल एक है। अभी बताऊँगी कैसे सप्लाई होती है इसमें ब्लड की। फिर स्टूडेंट्स इसके अंदर कौन सी कैटेगरीज आती हैं आपकी, ये किसमें प्रेजेंट होता है, ये प्रेजेंट होता है मैम इन एम्फीबियंस। एम्फीबियंस होता है स्टूडेंट, जैसे मेंढक वगैरह जो होता है ना, मेंढ-, मेंढक वो एक एम्फीबियन है। एम्फीबियंस होते हैं जो पानी और लैंड दोनों पर रह सकते हैं। एम्फीबियंस होते हैं जो लैंड एंड वाटर दोनों में सर्वाइव कर सकते हैं, बट रिप्रोडक्शन के लिए उन्हें पानी चाहिए। एम्फीबियंस और रेप्टाइल्स, रेप्टाइल जैसे ये क्रोकोडाइल वगैरह होगा जिनकी स्किन बहुत ही ड्राई होती है, जो लैंड पर आ चुके हैं पूरी तरीके से। अब रेप्टाइल भी, क्रोकोडाइल एक रेप्टाइल है बट फिर भी मैम उसके पास फोर चेम्बर है, बस यही एक्सेप्शन है कि क्रोकोडाइल के पास फोर चेम्बर हार्ट होता है, यही एक्सेप्शन था। डन डन, यस मैम। फिर आते हैं स्टूडेंट हम लोग टू चेम्बर हार्ट पे। Two chamber heart, two chamber heart, तो टू चेम्बर हार्ट स्टूडेंट्स इसमें क्या होता है, इसमें आपका एक एट्रिया होता है और एक वेंट्रिकल होता है। डन, एक एट्रिया होता है और एक वेंट्रिकल होता है। इसमें, इसमें क्या रहता है, देखो इस तरीके से रहता है कुछ अरेंजमेंट।
लो, एक एट्रिया एक वेंट्रिकल, ये एक एट्रिया और एक वेंट्रिकल। ये किसमें प्रेजेंट रहता है स्टूडेंट्स? ये फिशेस में प्रेजेंट रहता है, प्रेजेंट इन फिशेस। कहाँ प्रेजेंट रहता है स्टूडेंट्स? ये फिशेस में प्रेजेंट रहता है। समझ में आ गई वाली चीज आप लोगों को कि मैम फोर चेंबर, थ्री चेंबर और, अ, टू चेंबर में क्या डिफरेंस होता है। डन, ये चीज समझ में आ गई आप लोगों को। इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ले लिया। अब देखो, अब मैं कुछ चीज आपको बताना चाहती हूँ। देखिए, जैसे मैंने आपको बोला कि डबल मतलब जो circulation है वो डबल होता है हमारे अंदर, तो क्या मैम कोई सिंगल circulation भी होता है क्या? आओ देख लेते हैं। circulation जो होता है स्टूडेंट वो आपका एक तो होता है डबल, जो मैंने आप लोगों को पढ़ा दिया है, double circulation मैंने आप लोगों को बता दिया है। हम्म, एक होता है स्टूडेंट आपका इनकम्प्लीट circulation और एक होता है स्टूडेंट आपका क्या, सिंगल circulation. देखिए डबल तो आपने सीख लिया कि मैम double circulation क्या होता है, when, when blood enters into the heart twice. जब जो ब्लड होता है स्टूडेंट वो हार्ट में जब दो बार एंट्री लेता है तो वो होता है आपका double circulation. अब मैम इनकम्प्लीट circulation का मतलब क्या है, देखिए मैं आपको बताती हूँ इनकम्प्लीट में क्या होता है। पहली बात तो इनकम्प्लीट circulation में क्या होता है, जो आपका ब्लड है, जैसे मान लीजिए ये थ्री चेंबर हार्ट वालों में होता है, किसमें होता है ये थ्री चेंबर, जिनके पास थ्री चेंबर हार्ट होता है ना उनके पास होता है इनकम्प्लीट circulation. देखिए ये कंप्लीट है, double circulation एक कंप्लीट circulation होता है। थ्री चेंबर हार्ट में क्या होता है देखिए, <coughs> जैसे मान लीजिए ये हार्ट है, तो हम क्या चीज ऑब्जर्व करते हैं स्टूडेंट्स कि जब इसमें ब्लड आता है ना, तो ब्लड आया यहाँ से, ब्लड वेंट्रिकल में आ गया, हम्म, यहाँ पे वेंट्रिकल में ब्लड भरने लगा, तो ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, दिस इज, रुको यार इसको पिंक से नहीं बनाना चाहिए, तो रुको देखो ऐसे ऐसे हो जाएगा ये आपका, ऐसे इनका वो हो जाएगा। तो अब आप देखेंगे कि ये किसमें होगा, एम्फीबियंस में हो जाएगा। मान लीजिए मैं मेंढक का दिखा रही हूँ आपको ये, तो ये बॉडी है, ये बॉडी है। तो आप देखेंगे बॉडी से जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो राइट एट्रिया में आएगा, ये राइट एट्रिया, ये लेफ्ट एट्रिया, और वेंट्रिकल एक ही है इसका, वेंट्रिकल एक ही है, वेंट्रिकल में कोई सीन नहीं है। तो अब जब ब्लड यहाँ पे भर रहा था तो ब्लड यहाँ पर आ गया, ये डीऑक्सी ब्लड है। अब क्या होगा स्टूडेंट्स, अब ये मतलब कि क्या होगा, अब ये मतलब ऑक्सीजनेट हो जाएगा यहाँ पे जाके ऊपर लंग्स वगैरह में। तो यहाँ पे जब ये ऑक्सीजनेट हो जाएगा ये लंग्स में जाएगा, यानी ऑक्सीजनेट हो गया आएगा वापस से एट्रिया में, तो दिस इज ऑक्सीजनेटेड ब्लड। अब ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड देखो क्या दिक्कत होगी, ये ब्लड ना वापस से वेंट्रिकल में जाएगा, वापस से वेंट्रिकल में जाएगा। अब जब ये वापस से वेंट्रिकल में जाएगा तो अब ये ब्लड मिक्स्ड ब्लड हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर डीऑक्सी ब्लड भी पहले से ऑलरेडी थोड़ा सा प्रेजेंट था और ऑक्सी भी यहीं पर आ गया। तो बॉडी को जो सप्लाई मिलेगी ना यहाँ से, देखो ये तो यहाँ पर गया, ये यहाँ पर आ गया। अब जो बॉडी को सप्लाई मिलेगी ना, बॉडी को ये सप्लाई मिलेगी इस तरीके से, तो बॉडी को मिक्स्ड ब्लड की सप्लाई मिलती है। तो ये होता है इनकम्प्लीट circulation. समझ गए मेरा ये वाला पॉइंट? क्या ये वाली चीज आ गई आप लोगों को समझ में? यस मैम, ये चीज हमें बहुत अच्छे से क्लियर हो चुकी है। डन, बढ़ जाओ मैं आगे। यस मैम, बढ़ जाइए आगे। तो ये होता है इनकम्प्लीट, जहां पर आपके ऑर्गन्स को मिक्स्ड ब्लड सप्लाई होता है। कैसा ब्लड सप्लाई होता है स्टूडेंट्स? मिक्स्ड ब्लड सप्लाई होता है टू द ऑर्गन्स। डन। अब आते हैं student single circulation. Single circulation में देखिए क्या होता है। सिंगल circulation होता है आपके हार्ट में ब्लड सिर्फ एक बार आएगा। ये होता है फिशेस में। देखिए ये हमारी प्यारी सी खूबसूरत सी फिश, हम्म, ये हमारी फिश है। तो अब ये फिश जो है स्टूडेंट्स, ये बहुत खुश है क्योंकि इसके यहाँ पे आप देखने जा रहे हैं डबल वो सिंगल circulation. तो यहाँ पर एक ऑर्गन प्रेजेंट होता है स्टूडेंट जिसको हम बोलते हैं गिल्स। यहाँ पर there is a organ called gills. ये मान लो गिल्स हैं एंड इसके ऊपर यहाँ पर प्रेजेंट होती हैं गिल स्लिट्स। डन। फिर यहाँ पर इसका हार्ट रहता है, तो मान लो ये हार्ट है इसका, एक एट्रिया और एक ही वेंट्रिकल होगा, ये इसका हार्ट है। हम्म, एक एट्रिया एक वेंट्रिकल। अब देखिए क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पे ये सीन होने वाला है, रुको यार एक मिनट। हम्म, अब यहाँ पे ये होता है कि ये अपने मुंह से पानी भरती है। ये क्या करती है स्टूडेंट्स, ये अपने मुंह से पानी भरती है। अब मुंह से पानी भरने के बाद ये जो गिल्स हैं, ये गिल्स हैं, ये गिल से ऑक्सीजन निकालती है और वो ऑक्सीजन, अ, अ, डिसॉल्व, देखो वाटर है ना बाहर, बाहर वाटर है, तो वाटर में से डिसॉल्व ऑक्सीजन इसको निकालनी पड़ेगी। अब ये क्या करती है, उसको ऐसे डायरेक्टली सप्लाई कर देती है बॉडी ऑर्गन्स को। ये हैं बॉडी ऑर्गन्स, मतलब डायरेक्टली यहाँ से ब्लड वेसल्स आएंगे और बॉडी ऑर्गन्स को ऑक्सीजन की सप्लाई हो जाएगी। अब बॉडी ऑर्गन से डीऑक्सीजन, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड क्या बना होगा, वो ब्लड आएगा हार्ट में और फिर हार्ट उसको वापस से गिल्स को देगा एंड देन गिल्स वही काम करेंगी। हम्म, तो आपने एक चीज नोटिस करी कि जो फिशेस का हार्ट है उसमें सिर्फ एक ही बार आया ना ब्लड, तो इसलिए तो ये सिंगल circulation है। और देखो सिर्फ डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है फिश के हार्ट में, इसलिए फिश के हार्ट को वीनस हार्ट भी बोला जाता है। समझ में आ गया कि आप लोगों को सिंगल circulation में क्या फर्क होता है मैम, जब एक ही बार एंट्री हो, जैसे फिशेस में आप देख पा रहे हैं। इनकम्प्लीट मैम जैसे आप देख पा रहे हैं मिक्स ब्लड बॉडी को सप्लाई हो रहा है। और double circulation तो मैम ने आज के टॉपिक, मतलब आज का शॉर्ट स्टॉपर बनाया ही था। हटाओ भाई, ले लो इसका स्क्रीनशॉट, डन, आगे आ जाऊं मैं। ओके मैम आइए देखिए, the animals such as mammals including human beings and birds have a four-chambered heart which consists of two atria, two ventricle. फिर next, in a four chamber heart, जो फोर चैम्बर हार्ट होता है स्टूडेंट, जो left side and right side जो होती है वो कंप्लीटली सेपरेटेड रहती है, जिसकी वजह से ऑक्सीजनेटेड ब्लड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड से मिक्स नहीं करता। इसकी वजह से, इस सेपरेशन की वजह से ये वाले जो एनिमल्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा हाईली एफिशिएंट होते हैं स्टूडेंट्स, बहुत हाईली एफिशिएंटली ये काम कर पाते हैं। और supply of oxygen to the body cell which is necessary for producing a lot of energy. This energy is useful in warm blooded animals, और इसकी वजह से ही ये अपने बॉडी के टेम्परेचर को भी क्या रख पाते हैं, मेंटेन रख पाते हैं, क्योंकि एनर्जी बहुत ज़्यादा जनरेट कर पाते हैं। Which have a high energy needs because they constantly require energy to maintain their body temperature. Body temperature maintain करने का मतलब क्या है मैम, देखिए कुछ एनिमल्स ऐसे हैं स्टूडेंट्स कि वो अपना बॉडी टेम्परेचर मेंटेन नहीं कर सकते। इट मीन्स कि जो बाहर का एक्सटर्नल टेम्परेचर रहेगा वही उनकी बॉडी का हो जाएगा। अगर आप स्नेक को लो और स्नेक को एंटार्क्टिका ले जाओ तो स्नेक की बॉडी जम जाएगी, माइनस में टेम्परेचर स्नेक की बॉडी का माइनस में हो जाएगा टेम्परेचर। या फिर बहुत ही गर्मी है बाहर, इसलिए आप लोगों ने देखा होगा कि आपको गर्मी में, मतलब कि वो सॉरी विंटर्स में, विंटर्स में आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि जो ये स्नेक्स और लिजर्ड्स होती हैं ये आपको सन बास्किंग करते हुए नजर आती हैं, मतलब धूप सेकते हुए। क्यों? क्योंकि पूरी रात टेम्परेचर, अ, डाउन रहता है, तो जिसकी वजह से इनकी बॉडी का टेम्परेचर भी मतलब क्या रहता है, डाउन रहता है, तो ये बरोज वगैरह में घुस जाते हैं जिससे इनको थोड़ी कॉन्स्टेंटली गर्मी मिलती रहे। बट जैसे ही सुबह होती है, धूप निकलती है, इनको गर्मी चाहिए भाई, ऑलरेडी बहुत ज़्यादा डाउन टेम्परेचर था पूरी रात, तो एकदम से ये सन बास्किंग करने आते हैं। समझ में आया वाला पॉइंट आप लोगों को? तो बॉडी, अब जैसे हम हैं, बाहर कितना भी डिग्री हो हमें फर्क नहीं पड़ता, हमारी बॉडी का टेम्परेचर 37 डिग्री सेल्सियस ही रहना है, बात खत्म। उसके लिए चाहे कितनी भी एनर्जी देनी पड़े हम देंगे, हम कितने भी ग्लूकोज के धुएं निकालने पड़े हम निकालेंगे, बट हमारा बॉडी टेम्परेचर कैसा रहता है स्टूडेंट्स, हमारा पूरा का पूरा बॉडी टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है। समझ में आई वाली चीज? All the animals having four chamber heart have double circulation. जिन भी एनिमल्स के पास फोर चैम्बर हार्ट होता है स्टूडेंट, उनमें पाया जाता है double circulation, in which the blood passes through the heart twice in one complete cycle. Next, the animals such as amphibians, amphibians बताया मैंने, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे एम्फीबियन लाइक अ फ्रॉग, उसके पास थ्री चेम्बर हार्ट होता है स्टूडेंट्स।
Many reptiles are cold blooded. Cold blooded का मतलब होता है जो अपना टेम्परेचर मेंटेन नहीं कर सकते, whose body temperature depend on the temperature of the, uh, in the environment. They do not need energy to maintain their body temperature and hence their requirement of energy is less. तो इसलिए उनकी एनर्जी रिक्वायरमेंट भी कम है। जैसे एम्फीबियंस और रेप्टाइल्स जो होते हैं इनके पास थ्री चेम्बर हार्ट होता है, और इसका एक एक्सेप्शन मैम ने आपको क्या बताया था रेप्टाइल्स में, क्रोकोडाइल का। क्रोकोडाइल जो होते हैं वो ऐसे एनिमल्स हैं जिनका फोर चेम्बर हार्ट होगा। ये मैमल है देखो, अ, जैसे फोर चेम्बर हार्ट रहेगा इसका, ये लिजर्ड आपको दिख रही है थ्री चेम्बर हार्ट रहेगा इसका। समझ में आ गई ये वाली चीज़? यस मैम, ये चीज़ हमें समझ में आ चुकी है। Next, due to incomplete division. Incomplete division का मतलब वही है कि मैम दो तो एट्रिया हैं बट वेंट्रिकल तो एक ही है, this is the incomplete division. The oxygenated and deoxygenated blood mix to some extent in amphibians and reptiles. समझ गए वाला पॉइंट? तो हम ये देखते हैं कि एम्फीबियंस और रेप्टाइल में जो ब्लड होता है वो बहुत हद, हद, हद तक आपस में मिक्स हो जाता है। This reduces the production of energy, जिसकी वजह से इनका एनर्जी प्रोडक्शन बहुत कम रहता है। The amphibians and reptiles have a, however a double circulation that delivers blood to the lungs and the rest of the body respectively. समझ में आ गया वाला पॉइंट? यस मैम, ये चीज हमें समझ में आ चुकी है। है तो double circulation, देखो हार्ट दो, हार्ट में ब्लड दो बार आया था, ब्लड तो दो बार ही आता है हार्ट में, बट इनकम्प्लीट circulation रहता है क्योंकि पूरी तरीके से, क्योंकि बॉडी को मिक्स ब्लड मिलता है। नेक्स्ट, फिश के पास टू हार्ट, अ, दो चैम्बर हार्ट होता है which consist of one atrium and ventricle. देखो ये प्यारी सी फिश हमें, ये प्यारी कहाँ से लग रही है? हाँ, इसकी आंखें देखो जरा कितनी खतरनाक सी हैं। The fish does not have lungs, उसके पास गिल्स होते हैं स्टूडेंट्स, तो इसी वजह से वो पानी में से ऑक्सीजन निकालने में एफिशिएंट है। In a fish the heart pump deoxygenated blood to the gills. मैंने आपको ये चीज़ बताई थी कि फिश के हार्ट में सिर्फ डीऑक्सी ब्लड ही आएगा, अब वो भी ब्लड वो गिल्स को दे देगी। Oxygenation of blood takes place in the gills, तो oxygenated blood from the gills is supply to the body. जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड होगा वो डायरेक्टली सप्लाई किया जाएगा बॉडी को। Part of a fish where oxygen is utilized and the carbon dioxide enters into it making it deoxygenated. अब ये जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है ये हार्ट में आएगा to be pumped into gills again, और वापस से किसमें पंप कर दिया जाएगा स्टूडेंट्स, गिल्स में पंप कर, कर दिया जाएगा। तो ये जो फ्लो है ना ब्लड का, कि इसको बोलते हैं सिंगल circulation, क्योंकि ब्लड जो है वो सिर्फ हार्ट में से एक ही बार पास हुआ है, only once in one complete cycle of the body. तो क्या आप लोगों को चमक चुका है पूरा circulation? डबल क्या, सिंगल क्या, इनकम्प्लीट क्या, सब कुछ चमक गया? यस मैम, ये चीज हमें बहुत अच्छे चमक चुकी है। अगर चमक गई तो भाई रेड हार्ट कमेंट कर दो ना इसी बात पर, जल्दी से कर दो इसका रेड हार्ट कमेंट। चलो एक बार, अ, ये देख लिया आप लोगों ने पूरा का पूरा, ये वाला देख लिया किस तरीके से डबल था, इनकम्प्लीट था, सिंगल circulation था। हम्म, और ये चीज भी मैंने आपको अच्छे से समझा दी, four chamber heart, three chamber heart, two chamber heart क्या होता है। स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो, डन, ले लिया। तो भाई इसी के साथ मैं इस सेशन को यहीं पर ही एंड कर रही हूँ। I hope आपको circulation बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, आपको बहुत ही डिटेल में मैंने समझाने की कोशिश करी है। अगर फिर भी कोई डाउट रह जाएगा तो उसको कमेंट सेक्शन में आप डाल दीजिएगा, मैं आपको उसका आंसर कर दूंगी इन द नेक्स्ट, uh, सेशन। तो स्टूडेंट्स, मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहती हूँ कि Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है फ्री ऑफ कॉस्ट एजुकेशन। अगर आप लोग cbse बोर्ड से हैं तो हम लोग आपको प्रोवाइड कराते हैं केजी से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस। और अगर स्टूडेंट्स आप लोग आईसीएस वो सॉरी स्टेट बोर्ड से हैं तो हम लोग आपको प्रोवाइड कराते हैं, अ, MP board, UP board, Bihar board, Delhi board and Rajasthan board. अगर आप इन बोर्ड से आते हैं तो हम लोग आपको प्रोवाइड कराते हैं सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस। और स्टूडेंट्स अगर आपको ई बुक्स एंड E-Notes चाहिए उसका लिंक भी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप जाकर उसको वहां से चेक कर सकते हैं। और स्टूडेंट्स आप हमें कहाँ कहाँ फॉलो कर सकते हैं, आप हमें फॉलो कर सकते हैं थ्रू, अ, यूट्यूब। यूट्यूब पर जाइए, Magnet Brains को सर्च करिए और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। और आप हमें कहाँ फॉलो कर सकते हैं, आप हमें फॉलो कर सकते हैं through Facebook, uh, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp, इन सब के थ्रू आप हमें फॉलो कर सकते हैं। तो भाई मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट सेशन में ऐसी धमाकेदार जोश के साथ, तो बने रहेगा मेरे साथ Magnet Brains पर। Thank you so much.